हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर आपका स्वागत है YouTube channel IndiaOldDays में। आज इस वीडियो में हम जैन धर्म का इतिहास के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए देखिए फ्रेंड्स, जैन मान्यता के अनुसार जैन धर्म अनादिकाल से चला आया है, अनंत काल तक चलता रहेगा। इस धर्म का प्रचार करने के लिए समय-समय पर अनेक तीर्थंकरों का आविर्भाव होता रहा है। जैन धर्म के 24 तीर्थंकरों में ऋषभदेव प्रथम और महावीर स्वामी अंतिम तीर्थंकर थे। जैन धर्म भारत का सबसे प्राचीन धर्म है। जैन धर्म का अर्थ है जिन द्वारा प्रवर्तित धर्म। जो जिनके अनुयायी हैं उन्हें जैन कहते हैं। अब देखिए जिन होता क्या है, ठीक है, तो जो जिन शब्द है इसका अर्थ है जीतने वाला, अर्थात जिसने अपने मन, वाणी तथा अपनी काया को जीत लिया और विशिष्ट ज्ञान प्राप्त कर पूर्ण ज्ञान प्राप्त किया, उन्हें ही जिनेश्वर या जिन कहा जाता है। ठीक है, जैन धर्म का मूल सिद्धांत अहिंसा है। जैन धर्म के अनुसार इस सृष्टि या किसी भी जीव का कोई निर्माणकर्ता नहीं है, सभी जीव अपने कर्मों का फल भोगते हैं। जैन धर्म में ईश्वर को सृष्टिकर्ता नहीं माना गया। जैन धर्म की अत्यंत प्राचीनता का उल्लेख करने वाला स्रोत वैदिक साहित्य है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हम महावीर स्वामी के जीवन के बारे में देखेंगे। महावीर स्वामी का जन्म वैशाली के निकट कुंडग्राम के ज्ञात्रक कुल के तथा वज्जि संघ के प्रधान सिद्धार्थ के यहाँ पर 540 ईसा पूर्व में हुआ था। इनकी माता त्रिशला जो लिच्छवी गणराज्य की राजकुमारी थी और जो चेटक की बहन थी, ये कई बार पूछा जाता है परीक्षा में, तो आप इसको थोड़ा ध्यान से पढ़िएगा। तथा इनकी जो पत्नी है यशोदा, तथा इनकी पत्नी का नाम यशोदा था। यशोदा से उत्पन्न महावीर की पुत्री प्रियदर्शना थी और प्रियदर्शना का विवाह जामाली के साथ हुआ था और जामाली एक क्षत्रिय था। ये महावीर स्वामी का प्रथम शिष्य था तथा 30 वर्ष की आयु में महावीर स्वामी ने गृह त्याग कर दिया था। 12 वर्ष तक कठोर तपस्या तथा साधना के बाद 42 वर्ष की आयु में महावीर को जुम्बिये ग्राम के निकट रिजुपालिका नदी के तट पर साल के वृक्ष के नीचे कैवल्य की प्राप्ति हुई थी, अर्थात सर्वोच्च ज्ञान इनको प्राप्त हुआ था। और सर्वोच्च ज्ञान प्राप्त हो जाने के बाद महावीर स्वामी को केवलिन, जिन, अर्ह एवं निर्ग्रंथ यानी बंधन रहित भी कहा गया है। महावीर स्वामी की मृत्यु पावा में 72 वर्ष की आयु में चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व में हुई थी।
बौद्ध साहित्य में महावीर को निगंठनाथ पुत भी कहा गया है। जैन ग्रंथ आचारांग सूत्र में महावीर की तपस्या तथा कायाक्लेश का विस्तृत उल्लेख किया गया है। कौन से ग्रंथ में किया गया है ये आ सकता है प्रश्न कि भाई जो महावीर स्वामी की तपस्या कायाक्लेश का उल्लेख कहाँ पे किया गया, वो है जैन ग्रंथ आचारांग सूत्र। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने जैन धर्म के जो संस्थापक हैं, वास्तविक जो संस्थापक है महावीर स्वामी, उनके जीवन के बारे में पढ़ा है। अब हम यहाँ पढ़ेंगे जैन धर्म की विशेषताएं। तो जैन परंपरा के अनुसार इस धर्म में 24 तीर्थंकर हुए हैं। इनमें प्रथम प्रथम जो तीर्थंकर हैं वो ऋषभदेव हैं तथा तेईसवें तीर्थंकर पार्श्वनाथ और चौबीसवें तीर्थंकर महावीर स्वामी हुए हैं। इनमें से एक प्रश्न पक्का पूछते हैं, प्रथम पूछ लेते हैं, तेईसवां पूछ लेते हैं या चौबीसवां, थोड़ा ध्यान से पढ़िएगा। किंतु तेईसवें तीर्थंकर को छोड़कर इनसे पहले के जितने भी जो भी तीर्थंकर हुए हैं उनके ऐतिहासिकता के बारे में हम ज़्यादा नहीं जानते हैं। पार्श्वनाथ का काल महावीर स्वामी से 250 ईसा पूर्व माना जाता है और पार्श्वनाथ के जो अनुयायी हैं उनको निर्ग्रंथ कहा जाता है। जैन अनुश्रुति के अनुसार पार्श्वनाथ को 100 वर्ष के आयु में सम्मेद पर्वत पर निर्वाण प्राप्त हुआ था। पार्श्वनाथ द्वारा प्रतिपादित चार महाव्रत कौन कौन से हैं? सत्य, अहिंसा, अपरिग्रह और अस्तेय। ठीक है, ये चार महाव्रत किसने चलाए थे प्रारंभ में? पार्श्वनाथ जी ने। और पांचवा तो पता ही है आपको किसने जोड़ा था। ठीक है, चलिए आगे। जैन धर्म के त्रिरत्न हैं कौन कौन से? सम्यक श्रद्धा, सम्यक ज्ञान और सम्यक आचरण। मोक्ष के बाद जीवन आवागमन के चक्र से छुटकारा पाया जा सकता है, ऐसा कौन कहता है? जैन धर्म। ऐसा व्यक्ति अनंत दर्शन, अनंत वीर्य, अनंत सुख की प्राप्ति कर लेता है। इन्हें जैन शास्त्रों में अनंत चतुष्टय कहा जाता है। कई बार प्रश्न पूछते हैं अनंत चतुष्टय किस धर्म में है और कौन कौन से हैं। ठीक है, अब देखिए फ्रेंड्स, स्यादवाद के बारे में अपन पढ़ते हैं तो स्यादवाद या फिर इसको दूसरा नाम अनेकांतवाद भी है और इसे सप्तभंगनीय सिद्धांत भी कहा जाता है। महावीर ने अपने जीवन काल में एक संघ की स्थापना की थी जिसमें 11 प्रमुख अनुयायी सम्मिलित थे और इन्हें गणधर कहा गया है। ठीक है, महावीर के जीवन काल में ही 10 गणधरों की तो क्या हो गई थी, मृत्यु हो गई थी। महावीर के बाद केवल एक गणधर जिसका नाम था सुधर्मन, वो ही जीवित थे। जैन धर्म में देवताओं के अस्तित्व को स्वीकार किया गया है, किंतु देवताओं को स्थान जिनसे भी नीचे रखा गया है। ठीक है, जैन धर्म संसार की वास्तविकता को स्वीकार करता है, पर सृष्टिकर्ता के रूप में ईश्वर को स्वीकार नहीं करता। ओके, जैन धर्म में अहिंसा पर बल दिया गया है। इसमें कृषि एवं युद्ध में भाग लेने पर प्रतिबंध लगाया गया है। जैन धर्म पुनर्जन्म एवं कर्मवाद में विश्वास करता है। उनके उनके अनुसार कर्म फल ही जन्म है, ठीक है। कर्म जो करेगा उसके अकॉर्डिंग आपको जन्म मिलेगा। जैसा आपने अच्छा कर्म करा है तो अच्छे आप परिवार में जन्म लोगे, यदि बुरा करा है तो बुरा मिलेगा, अर्थात कर्म फल में वो विश्वास करते हैं। जैन धर्म में संलेखना से तात्पर्य है उपवास द्वारा शरीर का त्याग। तो सुखपूर्वक शोक रहित होकर मृत्यु का वर्ण ही क्या है, संलेखना है। ईसा पूर्व तीसरी शताब्दी में सम्राट चंद्रगुप्त मौर्य ने श्रवण बेल श्रवण बेलगोला जो कर्नाटक में है, यहाँ पे संलेखना विधि द्वारा ही अपने शरीर का त्याग किया था। अशोक के स्तंभ लेखों में भयंकर अपराधियों अपराधियों को भी यह प्रक्रिया अपनाने की व्यवस्था प्रशासनिक तौर पर की गई थी। आधुनिक काल में संलेखना को राष्ट्रपिता महात्मा गांधी एवं विनोबा भावे जैसे महापुरुषों द्वारा व्यापक समर्थन मिला। कालांतर में जैन धर्म में दो समुदाय बन गए थे। कौन कौन से? तेरापंथी जिसे श्वेतांबर कहा गया और समय जिसे जिसे दिगंबर कहा गया। अब देखिए, भद्रबाहु और उनके जो अनुयायी हैं उनको दिगंबर कहा गया और ये दक्षिणी जैनी कहे गए, तथा जो स्थल बाहु एवं उनके अनुयायी थे उनको श्वेतांबर कहा गया और श्वेतांबर संप्रदाय के लोगों ने ही सर्वप्रथम महावीर एवं अन्य तीर्थंकरों की पूजा आरंभ की और ये लोग श्वेत वस्त्र धारण करते थे। राष्ट्रकूट शासकों के समय में दक्षिणी भारत में जैन धर्म का विशेष प्रचार हुआ, ठीक है। तो दक्षिणी भारत में जैन धर्म का प्रचार राष्ट्रकूट शासकों के समय हुआ था। गुजरात तथा राजस्थान में जैन धर्म ग्यारहवीं बारहवीं शताब्दी में अधिक लोकप्रिय हुआ। जैनों के उत्तर भारत में दो प्रमुख केंद्र कौन से थे उत्तर भारत में? उज्जैन और मथुरा। दिलवाड़ा के जैन मंदिरों में जैन तीर्थंकर आदिनाथ और नेमिनाथ के मंदिर प्रसिद्ध हैं। खजुराहो में पार्श्वनाथ आदिनाथ के मंदिर हैं। जैन परंपरा के अनुसार अरिष्ट नेमी भागवत धर्म के वासुदेव कृष्ण के समकालीन थे। जैन धर्म में उसके उनके संस्थापक एवं जितेंद्रिय तथा ज्ञान प्राप्त महात्माओं की उपाधि तीर्थंकर है, ठीक है। और अब तक 24 तीर्थंकर हुए ही हैं।
और महावीर स्वामी चौबीसवें तीर्थंकर है तथा इनका मूल नाम क्या था? वर्धमान था। जैन तीर्थंकरों के प्रतीक देखिए, ये भी कई बार आ जाते हैं। जैसे ऋषभ देव का जो प्रतीक है वो वृषभ है, शांतिनाथ का हिरण है, पार्श्वनाथ का सर्पफण है, महावीर स्वामी का सिंह है। इसी प्रकार वैदिक मंत्रों में अर्थात ऋग्वेद में केवल दो तीर्थंकरों ऋषभदेव तथा अरिष्टनेमि का उल्लेख मिलता है। जैन संघ के सदस्य चार वर्गों में विभक्त थे। वो कौन कौन से थे चार वर्ग? भिक्षु, भिक्षुणी और श्रावक, श्राविका। ओके, महावीर के दिए मौलिक सिद्धांत चौदह प्राचीन ग्रंथों में संकलित है, जो क्या कहलाए? पूर्व कहलाए। जैन मठों को बसादी या फिर बसादिस कहा जाता है। महावीर के ग्यारह प्रमुख शिष्यों को गंधर्व कहा जाता है। गंधर्व का शाब्दिक अर्थ होता है विद्यालयों के प्रधान। जैन धर्म ग्रंथ अर्धमागधी भाषा में लिखे गए हैं। जैन धर्म में तप एवं अहिंसा पर विशेष बल दिया गया है। जैन धर्म का महत्वपूर्ण ग्रंथ कल्प सूत्र है, वो संस्कृत भाषा में लिखा गया है। जैन धर्म ने वेदों की प्रमाणिकता नहीं मानी तथा वेदवाद का विरोध भी किया। जैन दर्शन सांख्य दर्शन से समानता रखता है। महावीर की मृत्यु के बाद जैन संघ का प्रथम प्रथम जो अध्यक्ष बना वो थे सुधर्मन। दक्षिण भारत में जैन धर्म को संरक्षण देने वाले राज्य कौन कौन से थे? गंग, कदम, चालुक्य और राष्ट्रकूट। खारवेल के हाथी गुम्फा अभिलेख, खंड खंडगिरी, उदयगिरी गुफाओं में जैन धर्म के अवशेष प्राप्त होते हैं। राजाओं में जैसे उदयन, बिम्बिसार, अजातशत्रु, चंद्रगुप्त मौर्य और बिंदुसार तथा खारवेल, ये जैन धर्म के समर्थक तथा संरक्षक थे। ये क्वेश्चन कई बार पूछ लेते हैं। राष्ट्रकूट नरेश अमोघ वर्ष जैन संन्यासी बन गए थे। उन्होंने रत्नमालिका नामक ग्रंथ की रचना की। अब देखिए, चंपा के शासक दधिवाहन की पुत्री चंदना महावीर की पहली महिला भिक्षुणी थी। प्रथम जैन तीर्थंकर ऋषभदेव की मृत्यु कैलाश पर्वत, ये जो है आपका अट्ठावे जो कैलाश पर्वत पर है वहां पर हुई थी। जैन धर्म के तेईसवें तीर्थंकर पार्श्वनाथ काशी नरेश अश्वसेन के पुत्र थे। पार्श्वनाथ की प्रथम अनुयायी उनकी माता वामा तथा पत्नी प्रभावती थी। ज्ञान प्राप्ति के पश्चात महावीर स्वामी ने पावापुरी में जैन संघ की स्थापना की। गोशाल महावीर स्वामी के प्रथम सहयोगी बने। जैन धर्म के अनुसार सृष्टि का निर्माता ईश्वर नहीं है, अपितु सृष्टि का निर्माण तो छह द्रव्यों से हुआ। वो छह द्रव्य देखिए, जीव, पुद्गल, धर्म, अधर्म, आकाश, काल।
ठीक है, स्यादवाद का अर्थ देखिए, शायद है भी और नहीं भी। जैन धर्म के स्यादवाद को ही सप्तभंगी का सिद्धांत भी कहा जाता है। पहली जैन सभा पाटलिपुत्र में 300 ईसा पूर्व में स्थूलभद्र और संभूति विजय के नेतृत्व में हुई। देखिए, जैन जो समितियां हुई थी उनके बारे में। तो इसी जो पहली जो जैन सभा है, इसके बाद जैन धर्म दो भागों में विभाजित हो गया था। वो कौन कौन से थे? श्वेतांबर और दिगंबर। चौथी शताब्दी के अंत में दक्षिण बिहार में भयंकर अकाल पड़ा। तब जैनों का एक भाग भद्रबाहु के नेतृत्व में मैसूर चला गया तथा एक और दूसरा जो भाग था वह स्थूल बाहु के नेतृत्व में पाटलिपुत्र में रह गया। तथा दूसरी जैन सभा 513 ईस्वी में वल्लभी यानी गुजरात में देवर्धि क्षमा श्रवण की अध्यक्षता में संपन्न हुई। मौर्योत्तर काल में मथुरा जैन धर्म का प्रमुख केंद्र था। विष्णु पुराण तथा भागवत पुराण में ऋषभ देव का उल्लेख नारायण अवतार के रूप में मिलता है। आचारांग सूत्र महावीर स्वामी के कठोर तपस्या तथा काया क्लेश का बड़ा ही रोचक विवरण प्रस्तुत आचारांग सूत्र में किया गया है। महावीर स्वामी का सबसे पहला शिष्य या सबसे पहला संन्यासी शिष्य मखली पुत गोसाल था, ठीक है, जिसने छह वर्ष बाद आजीवक संप्रदाय की स्थापना की तथा महावीर स्वामी को छोड़ दिया था। महावीर स्वामी का सबसे पहला गृहस्थ शिष्य उपाली था, जो राजगृह में शिष्य बना था। महावीर स्वामी का विरोध जमाली तथा तिसगुप्त ने किया था। पार्श्वनाथ द्वारा प्रतिपादित चार महाव्रतों में महावीर ने पांचवा महाव्रत ब्रह्मचर्य जोड़ा था। जैन धर्म में निर्वाण जीव का अंतिम लक्ष्य है। कर्म फल का नाश तथा आत्मा से भौतिक तत्व हटाने से निर्वाण संभव है। जैन दर्शन के अनुसार यह संसार छह द्रव्यों से मिलकर बना है: जीव, पुद्गल, धर्म, अधर्म, आकाश, काल। जैन धर्म में पांच प्रकार के ज्ञान को परिभाषित किया गया है: मति, श्रुति, अवधि, मनःपर्याय और कैवल्य। भिक्षुओं के लिए पंच महाव्रत की व्यवस्था जैन धर्म में बताई गई है: अहिंसा, सत्य, अस्तेय, अपरिग्रह और ब्रह्मचर्य। इसी प्रकार गृहस्थ जो लोग हैं उनके लिए पंच अणुव्रतों की व्यवस्था की गई है: अहिंसा, सत्य, अस्तेय, अपरिग्रह और ब्रह्मचर्य। जैन धर्म के अनुसार ज्ञान के तीन स्रोत हैं। कौन कौन से हैं वो? प्रत्यक्ष ज्ञान, अनुमान लगाना और तीर्थंकरों के वचन। धन्यवाद दोस्तों, यहाँ पर हमने जैन धर्म के बारे में काफ़ी कुछ पढ़ा और इसी प्रकार हम जैन धर्म पे आगे भी और भी वीडियो आपको दिखाते रहेंगे। तो हमारे YouTube channel IndiaOldDays पर आप बने रहें, Facebook पे लाइक और शेयर करें, Twitter पे फॉलो करें और हमारे ब्रॉडकास्ट चैनल से जुड़ें।